साथियों एक समय था जब भारत में नेट्रोल फार्मिक प्राकृतिक खेती और प्राकृतिक तरुके से खेती होती थी प्राकृतिक खेती याने खेती में कोई बाहरी मिलावट नहीं जो खेत से मिल रहा है खेती में जुड़े पसूओं से मिल रहा है वही तत्वा खेती को बढ़ाने के काम में आते थे खाद हो किट नाशक हो सब कुछ प्राकृतिक तरीके से ही बनते थे इस्तमाल होते थे लेकिन समय के साथ प्राकृतिक खेती का दायरा सिमडता गया उस पर केमिकल वाली खेती हावी होती गई धरती मा के काया कल्प के लिए हमारी मिट्टी की सुरक्षा के लिए आने वाली पीडियों के बविश्य को सुरक्षित रखने के लिए अब हमें एक बार फिर प्राकृतिक खेती की तरब मुड़ना ही होगा यही आज समय की मांग है और इसलिए अब सरकार नेत्रल फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए किसानों को जांग रुक करने के लिए बहुत बड़ा अभियान भी चला रही है और आज है अब हम आजादी के 75 साल आजादी का अमरित महोत्सों मणा रहे है तब मैं देश स्वाचियों से खास करके मेरे किसान भाईयों बहनों से विशेट कर मेरे छोटे किसारों को आज किसान दिवस पर आगरा करूंगा कि आप प्राकुरतिक खेती की तरफ आगे बड़ें प्राकृतिक खेती खर्द भी कम होता है उत्पाज भी बगता है ये खेती का सबसे सस्ता तरीका है सबसे सुरक्षित तरीका है और आज के विश्व में प्राकृतिक खेती से पैदा हुई फसलों की किमद भी बहुत जादा है ये हमारे क्रिसी सेक्टर को आत्म निर्भर बनाने की दिशा में भी बड़ा कदम है मैं देश के स्टार्ट अप सेक्टर को भी नव जवानों को भी कहूंगा कि नेचुरल फार्मिंग के आपके लिए अनेक नई संभावनाय है हमारे नव जवानों को युवाओं को इसका पूरा लाब उठाना चाहिए अभी यहां मंच पर आने से पहले मुझे ऐसे कई युवसे मिलने का मोका मिला सरकारी योजनाओं से जुड़ने से कितने बड़े साहस्पुन काम उन्होंने किये है कितना बड़ा बड़ला उनके जीवन में आया है मैं उसे सुन करके बहुती आनंदित हुआ योजनाओं के प्रती मेरा विश्वात और मजबूत हो गया झाल